मैंने रंदर त्यागी सनोपली सिराज त्यागी गाउं करनेरा तैसिल बल्लंगड जिला फड़दवाद का निवास ही हूँ मैंने 15 साल पहले खेती का काम आरम किया था जिसमें मुझे परंपरागत खेती करने का नुबव था वो मैंने शुरू करा उस परंपरागत खेती में मैंने घ्यों और धान की स्पसल सुरू करी थी उसके बाद में मैं केवी के भुपानी के संपर्क में आने के बाद मैंने पहले अपनी जमीन की मिट्टी की जाच कराई मिट्टी की जाच कराने के बाद मुझे मैसूस हुआ कि मुझे अपनी प्रमपरागत खेती बदलने के साथ मुझे जो है आलू और सब्जीयों के लिए मुझे काम करना था सब्जीयों काम करने के लिए मुझे डॉक्टर राजिंदर जी ने एक सला दी उस सला में कहा गए कि आप 1121 को छोड़ जोड़ कर 15.09 की खेती करें मैंने 15.09 की खिसम시 की दान की लगाई जिसमें लगाने के बाद मैंने आलूग और गोभी दोनों की सब्जियों की खेती करी सब्जियों खेती करने के बाद मुझे मुनाफ़ा काफी हुआ मेरी दिल चस्पी बड़ी तो मैंने मिस्रित खेती करनी आरम कर दी फिर उसके बाद में मैं डुक्षट देशवाल जी ने मुझे सला दी कि आप जो है मेंडो पे पापुलर और सफेदे लगाओ, मैंने उनकी सला के कारण सला लेने के बाद में पापुलर और सफेदे लगाई, सेफेदे लगाने के बाद में मुझे को जो है उनकी जो आर्थी क स्थिति काफी अच्छी हुई बेगने के बाद में उसे मुझे आर्थिक लाब मिला उसके साथ मैं प्रमपरागर्थ खेती आधिया छोड़ दी उसके बाद मैं सब्जियों में आ गया मैंने सब्जी के खेती करनी सुरू कर दी मैंने जो आधियाधी कर दी हैं आधियाधी खे लगाता हूँ, गिस्म काली मूंग लगाने के बाद में मुझे उसका आर्थिक लाब मिलता है, आर्थिक लाब के साथ साथ मुझे उसकी जमीन की उर्फ सकती भी वड़ती है, और मुझे खर्चा मेरा जो अगली फसल का है, वो कम हो जाता है, खाद का.